नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं नए संसद भवन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए, जो कि आगामी एग्जाम्स हैं, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के इस सेशन को और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, वर्तमान में जो संसद भवन है उसकी आधारशिला कब रखी गई थी? तो कब रखी गई थी दोस्तों? तो ये रखी गई थी 12 फरवरी 1921 को, ठीक है, 12 फरवरी 1921 को रखी गई थी। तो ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, हाल ही में नए संसद भवन की आधारशिला कब रखी गई है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है 10 दिसंबर 2020 को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, नए संसद भवन का निर्माण कार्य की अनुमानित लागत कितनी है? तो कितनी है दोस्तों? तो इसकी जो अनुमानित लागत है वो है 971 करोड़ रुपए, ठीक है। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं रेलवे एग्जाम्स के लिए, SSC एग्जाम्स के लिए और जितने भी आपके UPSC एग्ज़ाम हो गए या फिर स्टेट लेवल एग्ज़ाम्स हो गए, तो इन सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप इन सारे प्रश्नों को बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, नए संसद भवन का निर्माण कितने क्षेत्रफल में होगा? ठीक है, तो नए संसद भवन का जो निर्माण होना है वो होना है 64,500 वर्ग मीटर के क्षेत्रफल में, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, नए संसद भवन का निर्माण कब तक पूर्ण कर लिया जाना प्रस्तावित है? तो कब तक पूर्ण करना प्रस्तावित है? तो ये है 2022 तक, ठीक है। 2022 में ये पूर्ण कर लिया जाएगा, ठीक है। या फिर कह सकते हैं कि उद्घाटन भी क्या होगा, 2022 में ही होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, नए संसद भवन का निर्माण कौन सी कंपनी करेगी? तो इसका जो राइट आंसर होगा कौन सा होगा? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है टाटा प्रोजेक्ट, ठीक है। टाटा प्रोजेक्ट जो है नए संसद भवन का निर्माण करेगी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, नए संसद भवन के लोकसभा कक्ष में कितने सदस्यों की बैठने की व्यवस्था होगी? ठीक है, तो नया जो संसद भवन बनेगा उसमें लोकसभा जो कक्ष होगा उसमें कितने लोग बैठ सकेंगे? तो उसमें बैठेंगे कितने लोग? तो उसमें बैठेंगे 888 लोगों की बैठने की व्यवस्था होगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, नए बिल्डिंग में राज्यसभा कक्ष में कितने सदस्य बैठ सकेंगे? ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा वो है तीन सौ चौरासी सदस्य बैठ सकेंगे, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
संयुक्त सत्र में कितने सदस्यों की बैठने की व्यवस्था होगी? तो जो संयुक्त सत्र चलेगा उसमें कितने सदस्य बैठ सकेंगे? तो उसमें 1224 सदस्य बैठ सकेंगे। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, नए संसद भवन का आकार कैसा होगा? तो कैसा होगा दोस्तों? तो इसका जो आकार होगा वो कैसा होगा? त्रिभुजाकार होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, नए संसद भवन की आधारशिला कब रखी गई है? ठीक है ना, कब रखी गई है? तो ये रखी गई है 10 दिसंबर 2020 को। ठीक है, 10 दिसंबर 2020 को रखी गई है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। दिल्ली में नए संसद भवन की आधारशिला किसने रखी है? तो किसने रखी है? तो इसकी जो आधारशिला रखी है हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने रखी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नए संसद भवन का निर्माण किस प्रोजेक्ट के तहत किया जाएगा? ठीक है, तो जो नया संसद भवन बन रहा है किसके आ, किस प्रोजेक्ट के तहत किया जाना है इसका निर्माण? तो ये सेंट्रल विस्टा परियोजना के तहत इसका निर्माण किया जाएगा। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, नए संसद भवन का डिजाइन किसने तैयार किया है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है एच सी पी डिजाइन्स ने। ठीक है, किसने? एच सी पी डिजाइन्स ने इसका डिजाइन तैयार किया है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इम्पोर्टेंट नए संसद भवन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का एक संकलन। तो इनको आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और इसका PDF मैं टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, सो आप वहां से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का मैंने लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से आप जाके इनको ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।